उत्तर प्रदेश के जनपत शामली में महिला दिवस से अगले दिन एक अजीबु गरीब मामला सामने आया है एक युवक ने महिला थाने पहुँचकर पुलिस से गोहर लगाई है कि मैडम मेरी शादी करा दो कब तक मैं कुमारा रहूँगा युवक का कहना है कि उसकी हाइट दो फिट होने के कारण उसे दुलहन नहीं मिल पाती और मिल भी जाती है तो घरवाले शादी नहीं कराते जिससे परेशान अब युवक ने महिला थाने पहुँचकर पुलिस से शादी कराने की मांग कर दी शामली जन्पत के केराना कस्बे के निवासी 26 वर्ष ये युवक मुहमद अजीम की हाइट कम होने यानि दो फिट की होने के कारण उसे दुलहन नहीं मिल पा रही मुहमद अजीम पिछले कई महिनों से शादी को लेकर काफी परिशान है वो लगतार पुलिस और प्रशासन की अधिकारियों से मिलकर शादी की गुहार लगा चुके है आज भी अजीम ने शामली महिला थाने पहुँचकर पुलिस से शादी कराने की गुहार लगाई उसका कहना है कि महिला थाने की साथ-साथ S.D.M. और कोतवाल से भी कई बार शादी कराने की गुहार लगा चुके है लेकिन उनकी माँग पूरी नहीं हुई अजीम का कहना है कि वो पेट पालने के लिए काम भी करते हैं लेकिन उसके परिवार के लोग उनकी शादि नहीं करा थे परिवार से निराशा हाथ लगने के बाद अब अजीम ने पुलिस और प्रशासनिक अधिकारियों का सहारा लेकर शादि कराने की गुहार लगाई है मेला इत्तानी में ब्यागी शिपालीच लगाने अचा साधी नी हो रही तुमारी? जी मेली साधी हो रही नी मैंने एट्याम चाप को खोजवार को जियो को चब को लेकर आया था अबने कल उनों ने जबने ना कली है नियो हम निकला थे मैंने का टेम देया था नाकल साब एनिका में मैं अब जाज जी ओपन के मैं पटिया लेया है जी क्यों नी हो रही था थी तुमारी? मैंने मेली उमल चपी चाल के उमल है कि वह तमना भी आजिम हो जाए मेली दूआ को पोल भी नहीं हो लिए अल्लभाग मेली दूआ का निकपोल तो आज मैला थाने में आए किसली आए मैला थाने में आप जी चादी की वचेत है मेले मेली चादी है लिच्चे जो आले मेले बदले मेले माबाब कलते निया चामली में भी है आप तो आप बदा दोड़ है तो आप मिले नहोंने क्या तोड़ नहों नह पिंड्रभार है रुद है उन्होंने नह कर ले थिछ पोली कि पिंड्वार बीदा मालता है उन्होंने नहें कögद को हुआ है कोई मेली महांग बोली निकलता पेट आला में मैं खली बाद में हो मेला कोई कुमाने वाला नी एक दुगान आवे गल वालों का पेट पलो में अब किस सरसी पादिश लगा होगे अपने साधी कि जी चे भी नी अची हम जो चेजा आएचे उपल चे तुनिया में चे जाले च शादी करने की मालाज अपने वाले ये भाई साब इससे पहले भी अधिकारियों को पत्र लिख कर सोशल मीडिया पर वाइरल कर चुके हैं वेल हमारी तो यही दुआ है कि अजीम के सपनों की राने इससे जल्दी मिल जाए और आपको ये वीडियो पसंद आई हो तो इसे लाइक करके चैनल को सब्सक्राइब कर दे टाइम 24 नीउस के लिए शामली से फुरकान जंग की रिपोर्ट पर चैनल को सब्सक्राइब करे और हाँ बेल आइकन दबाना बिलकुल न भूले